देवधा थाना च्छेतर के सिमराढ़ी एबंग गाढ़ा के बीच एनच रोड इट भठा के समीप एक युबक का सबसंदिग्द इस्थिती में मिलने से संसनी फैल गई सुचना पर पहुंची पूलीस ने सब को कभ्य मिले कर पोस्ट माटम के लिए मधवनी सदर अस्पताल देद दिया फिलहाल मामले की जाच पर ताल की जा रही है मिर्ता की पहचान देवधाथन अच्छेतर के गाढ़ा गाव निवासी राम नराइन साह का 25 बरसे पुत्र रतन साह के रूप में की गई है मिर्ता के चाचा असोक साहा ने बताया की मेरा भतीजा रतन सानी बार की रात 9 बजे बाइक लेकर घर से मेला देखने के लिए निकला रतन की ममी मेला देखने जाने के लिए मना भी किया लेकिन रतन नहीं माना और बोला एक दो घंटे में मेला घूम कर आ जाएंगे लेकिन रात में हुआ घर नहीं आया तो उसकी मम्मी को लगा कि कहीं मिला देख रहा सुबा में रतन आ जाएगा लेकिन जब सुबा में अस्थानिय लोग घूमने गया तो देखा कि एक सब इत भटा के समिप रोड के बगल में है तब यह जानकारी हम लोग को मिला हम अस्थानिय प्रसासन से मांग करते हैं कि घटना की जाच परताल सही धंग से हो ताकि घटना के कारण का पता चल सके पुलिस का कहना है कि मामले की जांच की जा रहे और पोस्मार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही हकीकत पता चल सकेगा क्या नाम है उसका रतन कुमार नाम है पुलिस आई थी क्या पुलिस वी उपस्मार्टम के लिए ले जा रही है अब हम लोग यहां से जा रहे है अस्थानिय परशासन से आप क्या मांग करते हैं मांग करते हैं उसका जो पिल्टे घपना हुआ नहीं हुआ उसका थान विन हो कौन किया नहीं किया किधर से आया कौन मारा नहीं मारा उसका थान विन करें उसका आती करें उसका नियाई मिलना चाहिए उसको तराती मिलना चाहिए आपका क्या नाम है असोक्षा नाम मेरा ब आप हमारे मदूबने न्यूस को फेज़ुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूटूब से देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूले पेखाना रास्ता के किसी तरह की समस्या जैसे कब्स बावासीर भगंदर या सौच के समय मांस बहार निकलना गुदा मार्ग में जलन खुजली या दर्ध होना गुदा मार्ग के आसपास गाट फफोला भगंदर जैसे बीमारी का ओप्रेशन कराने के बाद भी जदी परेशा निव लाइफ किलनिक रामजान की चौक साहरघाट मधुबनी